तो आज मैं एक यूनिक स्टार्टर्क रेसिपी आपके साथ शेर करने वाली हूं इसका नाह में जुकिनी रोल्स आपको मेरी रेसिपी अची लगे अगर आपको मेरी रेसिपी अची लगती है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीचिए तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने लिया है जुकिनी और इसे मैंने थिन स्लाइसे में ऐसे क चिलांट्रो, टूथपिक्स, बनाने के लिए मैंने आपे ग्रीक योगर्ट यूगर्ट यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई भी योगर्ट यूज़ करें, बस वो थिक होना चाहिए, और फिलडल्फिया का क्रीम चीज मैंने आपे लिया है, थोड़ा सा ब्लाक पेपर, न डालें एक चम्मच क्रीम चीज, और एक चम्मच मैंने यहां पर ग्रीक योगर्ट यूगर्ट यूगर्ट यूज़ को, आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसका कम जादा कर सकते हैं, योगर्ट और चीज़ को, अब हम इसमें ब्लाक पेपर डालेंगे, न जीरा पावडर, और सभी को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, लंस नहीं होना चाहिए, अच्छे से पूरा मिक्स करेंगे, तो देखें फ्रेंड्स, नहीं होना चाहिए, अच्छे से पूरा मिक्स करेंगे, तो देखें फ्रेंड्स, नहीं होना चाहिए, अच्छे से पू अब हम रोल्स बनाना शुरू करते हैं एक जुकिनी के लेयर को ऐसे ले लेंगे फिर इसमें लेके इवनली अच्छे से स्प्रेड करेंगे ऐसे स्प्रेड करने के बाद मुली के तीन स्लाइसे आप रख दें फिर गाजर को रखें एक कैपसिकम फिर धनिया पत्ती को ऐसा रखने के बाद आप इसको ऐसे पकड़के इसका एक रोल बना दे इसको इस तरीके से रोल कर देंगे और इसके बाद तूद्पिक की मदद से इसको हम यहां से थोड़ा बन कर देंगे ताकि यह खुले नहीं अब सेकेंड ले ले लेंगे जुकिनी का और स्प्रेड को हम इवनली स्प्रेड करेंगे बस मूली के स्लाइसिस रखेंगे बहुत ही इजी रेसिपी है फ्रेंट्स आपको इसमें कुछ भी कुक करने की जरुवत नहीं है बस वेजिटेबल्स को कट करना है और अस एसेंबल करना है बस एक दन्या पता रखे इसको इस तरीके से फोल्ड कर दें और इसको हम टूथपिक से सील कर देंगे इस तरीके से हम सभी रोल्स बना के तयार कर लेंगे फ्रेंट्स तो इस तरीके से मैंने रोल्स बना के तयार कर लिए अब मैं इसकी गार्निशिंग करूंगी तो लीजे बहुत क्विक रेसिपी है यह और जुकिनी रोल्स बनकर रेडी है फ्रेंट्स अगर आपको मेरी रेसिपी अची लगती तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीचे और आपके कोई भी सजेशन्स हो तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में मुझे बताएं थैंक यू फ्रेंट्स